दोस्तों फेसबुक पर जो प्रोफाइल लॉक करने की सेटिंग होती है दोस्तों वो बहुत ही यूजफुल होती है, क्योंकि दोस्तों जो अननोन पर्सन होते हैं वो दूसरे की प्रोफाइल में ताक झाँक नहीं कर सकते हैं, या हम नहीं चाहते कि दोस्तों कोई हमारी प्रोफाइल में ताक झाँक करें, इसलिए दोस्तों हम अपनी प्रोफाइल को लॉक कर लेते हैं उस सेटिंग को ऑन करके। तो दोस्तों बहुत से लोग हैं जिनको दोस्तों फेसबुक पर ये वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है, मतलब ये सेटिंग उनको नहीं मिल रही है अपने अकाउंट में कि वो भी अपने प्रोफाइल को लॉक कर सकें। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आपको भी अपने फेसबुक अकाउंट में अपनी प्रोफाइल को लॉक करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, यानी आप अपने प्रोफाइल को लॉक नहीं कर पा रहे हैं, तो आज की वीडियो में उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं लेकर आया हूं। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको भी फेसबुक अकाउंट में उस प्रोफाइल लॉक करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो दोस्तों वो कैसे लाएंगे। और दोस्तों जो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा दोस्तों उस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद आप अपने फेसबुक अकाउंट में उस प्रोफाइल लॉक करने वाले ऑप्शन को जल्दी ही इनेबल कर पाएंगे। तो वीडियो को दोस्तों बिल्कुल एंड तक देखना है बिना स्किप किए, और पूरा प्रोसेस मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर करके बताने वाला हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मोबाइल की स्क्रीन दोस्तों आप साइड में देख सकते हैं। सबसे पहले मैं अपने फेसबुक अकाउंट को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों फेसबुक अकाउंट मेरा यहाँ पर ओपन हो गया है। तो ऊपर दोस्तों आपको थ्री लाइन्स देखने को मिल जाएगी ऊपर राइट ऑफ कॉर्नर में, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। तो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन फिर से देखने के लिए मिलेगा, तो इस सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। और आपको दोस्तों बस थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और यहाँ पर दोस्तों ऑडियंस एंड विजिबिलिटी का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इनमें दोस्तों ऊपर ही ऊपर मेरे अकाउंट में नजर आ रहा है प्रोफाइल लॉकिंग का। दोस्तों यहीं पर ये ऑप्शन होता है जहाँ से आप अपनी प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों प्रोफाइल को लॉक करने का ऑप्शन आ गया है। तो सभी फेसबुक अकाउंट में दोस्तों प्रोफाइल लॉक करने का ऑप्शन यानी सेटिंग यहीं पर ही मिलती है। लेकिन दोस्तों बहुत से लोग हैं जिनको यहाँ पर ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले ऑप्शन में ये प्रोफाइल लॉकिंग वाला ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आपको ये वाला ऑप्शन आपके मोबाइल में देखने को नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि आगे प्रोसेस क्या करना है। मेरे मोबाइल में दोस्तों यहाँ पर मिल रहा है, इसलिए दोस्तों मेरे मोबाइल में तो ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है, फिर भी मैं आपको सेटिंग करके बता रहा हूँ जिनको नहीं मिल रहा है वो क्या कर सकते हैं। दोस्तों आपको बैक जाना है और बैक जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है फेसबुक। फेसबुक टाइप करने के बाद सर्च कर देना है और सर्च करने के बाद दोस्तों आपको बस एक चीज़ चेक कर लेनी है यहाँ पर कि फेसबुक के एप्लीकेशन में अगर आपको यहाँ पर ओपन लिखा आ रहा है तो दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको यहाँ पर अपडेट लिखा आ रहा है तो अपडेट पर क्लिक करके दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है। यहाँ पर आपका Facebook application up to date हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको बैक आ जाना है और बैक आकर दोस्तों आपको फेसबुक ओपन कर लेना है और यहाँ पर फिर से वहीं पर जाकर आपको चेक कर लेना है कि आपको वो ऑप्शन देखने के लिए मिला है या नहीं मिला है।
तो यहाँ पर दोस्तों सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फिर से ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले ऑप्शन में जाकर चेक कर लेना है कि प्रोफाइल लॉकिंग वाला ऑप्शन आपको देखने के लिए मिला है या फिर नहीं मिला है। अगर दोस्तों आपको फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद भी ये वाला ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है तो दोस्तों अब आपको करना क्या है मैं आगे बताने जा रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करके रख लेना है, मतलब यहाँ पर इसको ओपन रखना है और यहाँ पर अपने मोबाइल से इसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। यहाँ पर दोस्तों स्क्रीनशॉट मैंने इसका ले लिया है। अब दोस्तों आपको बैक चले जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको ऊपर फिर से थ्री लाइंस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट का। तो हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा हेल्प और सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद रिपोर्ट है प्रॉब्लम का। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर continue to report a problem इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इंक्लूड इन रिपोर्ट इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेनी है आपकी प्रॉब्लम कौन सी है। यानी हमको तो दोस्तों वहाँ पर फेसबुक लॉक करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है अपनी प्रोफाइल को लॉक करने का, तो आपको दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी एंड प्रोफाइल वाले ऑप्शन में से किसी को भी सेलेक्ट कर लेना है। दोनों एक ही बात है दोस्तों। आपको यहाँ पर चलो प्रोफाइल वाले ऑप्शन को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी प्रॉब्लम को यहाँ पर टाइप कर देना है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर क्या टाइप करना है मैं पूरा आपको लिख कर दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप कॉपी करके अपने फेसबुक अकाउंट में यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपका स्क्रीनशॉट यहाँ पर ऑटोमेटिक ही अटैच हो गया है और जब मैं जो आपको लिख के दूंगा दोस्तों वहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे तो आपको यहाँ पर सेंड वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। आपकी रिपोर्ट दोस्तों फेसबुक के पास पहुंच जाएगी। और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि ये रिपोर्ट करने का दोस्तों जो ऑप्शन है इंस्टाग्राम पर भी सेम है और फेसबुक पर भी सेम है। जब भी हम इंस्टाग्राम पर कोई रिपोर्ट करते हैं किसी प्रॉब्लम को लेकर और वहाँ पर दोस्तों जो रिलेटेड टीम होती है दोस्तों वो आपकी प्रॉब्लम को मैनुअली चेक करती है, उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हंड्रेड परसेंट मिल जाता है। इसी तरह दोस्तों फेसबुक पर जो आप रिपोर्ट करेंगे तो आपकी जो भी प्रॉब्लम है दोस्तों एप्लीकेशन से रिलेटेड, तो फेसबुक टीम दोस्तों आपकी प्रॉब्लम को मैनुअली चेक करेगी और वहाँ से जब आपकी प्रॉब्लम को फाइंड कर लेगी दोस्तों वहाँ से उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो इसलिए दोस्तों रिपोर्ट करने का बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। आप कोई भी प्रॉब्लम आती है तो यहाँ से रिपोर्ट कर सकते हैं। और जब आप दोस्तों यहाँ से रिपोर्ट कर देंगे फेसबुक लॉक प्रोफाइल का ऑप्शन आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा है तो दोस्तों कुछ टाइम के बाद आपके पास इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। आप आसानी से दोस्तों प्रोफाइल को लॉक कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।